हेलो फ्रेंड्स स्वागत था आपको मेरे चैनल में जिसका नाम है अपिश्क्रियेशन और मेरा नाम है शिल्पी आज मैं आपको एक बहुती सुन्दत बहुती क्यूप सा यह समूसा बैंक जिसको बूलते हैं यह बनाना बताने वाली हूँ दोस्तों हमारे पास जब हम साडिया लेते हैं तो उनके साथ में बहुत से ब्लाउस पीसे सा जाते हैं जिनकों स्टिच नहीं कराते हैं और वो हमारे पास यूँ ही पड़े रहते हैं ऐसे ही एक प्लॉस पीस था मेरे पास इसका मैंने मेरी बेटी की लेहगे के साथ के लिए टॉप इस्टिच किया था मेरे बेटी की निद्वांड थी कि उसे एक चोटा सा बटुवा या पोट्ली पे य सटानिय चाहिए जो लेहगे के सानिकर सकते तो उसकी demand पर मैंने उसके लिए cute सा salmon sa bag बनाया है जिसे चाहे तो हम भी use कर सकते हैं और चाहे तो बच्छे भी use कर सकते हैं ये देखी इस तरीके का है ये देखी इसमें काफी space है और सबसे बड़ी बात ये देखने में बहुत ही cute लगता है देखिए कितना प्यारा लग रहा है आज मैं इस वीडियो में आपको यह समोसब है कि बनाना बताऊंगी यदि आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा आप में से बहुत से लोग मेरे वीडियो देखते तो है पर उसे लाइक नहीं करते सबस्क्राइब नहीं करते प्लीज उसे सबस्क्राइब कीजिए क्योंकि यदि आप सबस्क्राइब करेंगे तो हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम और अच्छे अच्छे वीडियो बना सके आप उसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंट्स के साथ में, फैमली के साथ में शेयर कीजिए और प्लीज बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मेरा कोई नया वीडियो आया उसकी लोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचे, तो देखिए इस वीडियो को सबसे पहले हम यह रप्रे का टुकड़ा लेगे, जिसकी लंबाई और चौड़ाई बापको बताते हूँ यह पंद्रा बाइट, यह देखिए इसकी चौड़ाई है पंद्रा एच और लंबाई है सबसे तो यह साथ वाइच, पंद्रा का एक कपड़ा लेगे हम इसे राप की एक रबरशीट भी सेर थिरणापकी रबरशीट लेगे और इसी राप का 3 कपड़ा लेगे इस तरीके से हमने बच्चा हुआ अस्तर के कपड़ा लिया है क्योंकि कपड़ा छोटा पढ़ रहा था इसलिए मैं इसको जोट कगाया हुआ है तो यह लेंगे हम और सबसे पहले में कपड़े और रबर शीट को साथ में लेते हुए इस तरीके से पिनफ कर देंगे एक इस साइड और दूसरा यह इस साइड ताकि यह अपनी जगा पर फिट्स करें यहां वहां ना खचाएं कि इस तरीके से हम इनको पिलप करने के बाद हम रबर शीट और इसको इस तरह से चारो तरब से जोड़े हुए ऐसे सिलाई करते हुए दिए रिट्स से जॉइन यहां को प्रट्षीट कर दो सकते हैं सबसे पहले हैं इसे रखते हैं और इसे दिलारों से जोड़ते हुए कि czyćते हैं और इसे और इसे उर्ण से जोड़िथियाह कर दो एफजार कि जिए पर कर दोगा है कि इस पर सेटेक्स करने के बाद में अब हम एक चेन लें है जिसकी चोड़ाई इसप्रे की चोड़ाई के बड़ाता होगी यह देख इस त्रीकों इस तरीके से लगाते हैं यह ऐसे परके लगाएंगे यह जो हमारा इसतर के कपना है इसतर की कपड़े को इसके उपर इस तरह से रखके और हम यहां ही इस तरह पूरी यहां से लाई करतेंगे जैसे भी हम इस तरीके से पिल से सिक्यूर करते हैं ताकि यह दिख लेना हूँ अब इसमें इस तरह से सिलाई करना के बाद में हम इसको पीछे की तरह पोल्ड करते हैं ऐसे और यहां पर टॉप स्टिच लगा देंगे ठीक इसी तरीके से चेन के इस हिस्थे को हम यहां से निकाल कर दूसरे सही चोड़ेंगे और इसमें भी टॉप स्टिच लगा देंगे तो मैं आपको यह करके दिखाते हैं अब यह देखें दूसरी तरब यह हमने कपड़ा रखा कपड़े के उपर यह उल्टी करके चेन रखी और चेन के उपर से यह अस्तर के कपड़ा ने कराएंगे और यह कॉर्णर में ऐसे प सटमर्णर के और यह को एकंड़े लॉक एससे उसलन देख करूं स्रेंगे है एक बार पूरा नाख करने में के बारे नियुक्रट वह दृटर ओजिंदार दकरखें आफिस अब हम इस को इस तरीके से बना पिलेंगे अब हम क्या करेंगे इस चीन को ऐसे इस तरीके से रखेंगे और इसको साइट करते हैं यहां पर सेंटर कमार कर लेंगे यहां पर एक छोटा सा कट भी लगा सकते हैं यह करने के बाद में अभी हमने यहां यह पिंस लगा रखेंगे ताकि अस्तर और जो में मकीरियल हो वो यहां वहां ना हो एक टेखा फिक्स रहा है अब हम क्या करेंगे इस पॉइंट को चेन की ऊपर इस तरीके से रखते हुए और यहां इस तरीके से सिलाई करते हैं और यह हमें इस तरह से करना है कि जो रणर का प्लेन वाला हिस्सा हो यह नीचे को हो चेन जब नीचे की जाए तो खुल रही हो और उपर की जाए तो बंद हो रही हो इस तरह से रखते हुए हमें नीचे की तरफ यह सिलाई करते हैं यह देखें इस तरह से हमने इसमें नीचे पाइपिंग लगाकर इसको फिनिश कर दिया है ताकि इसके रफीजिस भी ना दिखे और इस तरह से यह वारत मिच्छे पहस्ता सिल गया है अब हम इसके लिए बैल्ट तयार करेंगे बैल्ट तयार करते के लिए हम रबर शीट लेके रबर शीट की लंबाई अब यह 30 इंचेस लिए अब रबर शीट को यह कपड़े के उप सुपिए रबर शीट से इससे सवर्ट से पोर्ड करते हुए है ना ग्तिट बशे पाथीं के अर्विए ओर शीटर से लाई कर लेगिए हम ने इस तरीके से बैल्ट तेयार कर लिया है अब असधो दोने साइट से पिदरस्स करते अथा अब कि वाला हिस्सा लेकर हम इस हिस्से को इस तरीके से ये नीचे वाला हिस्साद ने सीधा जो रहा था अब चेन को इस तरह से पकड़ते हुए और इस वाले हिस्से को कि इस तरह से तिकोड़ा करते हुए चोड़ेंगे और यह जो प्रेल्ट है हमारा यहां चेन की साइड में यहां पर ऐसे लगाएंगे और इसको यह इस तरीके से इक्टम सीधा यह देखिए यह हमारा तिकोड़ा शेपा रहा है यह देखिए यह इस तरीके से यहां से हम यह पूरा ऐसा से लिए यह इस तरीके से सिले के और इससे लिए के आपके अब यहां पर भी पट्ती लगाएंगे इसको फिरिश पर देखिए यह हमने दोनों ही तरब से यह पट्ती लगाएंगा फिलेश कर दिया है जिससे हमारे कोई भी रफ रेजिस इसमें तरही रही है अब यह एक्स्ट्र दाजी भी हम खाट कर रख देखिए अबा कर दो है पाना्त नेला डप उनसे पाना करें तो आज दो है कि आएकक्सितर ही एकको प्सपार किसे सानद्ट इस बीजिए पर इकसों तब करते हैं और यह देखिए हमारा ब्यूटिपूल सा समूसा पेट तरिया आगा है इसका शेर बिल्कूल समूसा की तरा है और यह देखने पर बहुत है की तो हो रहा है और इसे मैंने लेफ्ट रोवर कप्रे से बना है आप चाहें तो किसी भी मटीरियल से किसी भी कप्रे से बना सकते है यह बहुत ही प्यूटिफूल लगता है तो बीज करते हो आपको मेरा इस वीडियो पसंद आए होगा तो प्लीज लाइक केजिए सब्स्क्राइब केजिए शेयर केजिए और प्रेल लाइक जरू प्रस केजिए आप देख देख झाल